हेलो एवरीवन, कैसे हो आप? आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे थ्री BREAKOUT STOCKS और साथ के साथ NIFTY BANK NIFTY का एनालिसिस। कल है BANK NIFTY की वीकली ऑप्शन की एक्सपायरी, तो क्या ट्रेड लेवल रहेंगे, बिकॉज BANK NIFTY में बन गया है इनसाइड बार, तो काफी इंपॉर्टेंट एनालिसिस रहेगा, कंप्लीट देखना। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं यहाँ से कि डी आई एफ आई की एक्टिविटी रही आज। डी आई ने नेट में काफ़ी अच्छी आज बाइंग करी है 3200 करोड़ और एफ आई ऑलमोस्ट फ्लैट रही है। और यहाँ पे देखिए कि कल मैंने आपके साथ एक वीडियो भी डाला था इलेक्शन ट्रेडिंग स्ट्रेटजी, और कि अगर आपको और स्टॉक्स में भी आपको प्रॉफिट का बुक करना है तो ये सब मैंने आपको डिटेल में डाला है। मेनली इसमें क्या कॉल पुट ऑप्शन स्ट्रेटजी, इसमें दो बार एंट्री लेनी है आपको, कब कब लेनी है, कब प्रॉफिट बुक करना है, ये सब तो इसका वीडियो आप जाके देख लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो BANK NIFTY से शुरुआत करते हैं। BANK NIFTY का देखिए कि यस्टरडे कल मंडे इसमें ऊपर से लेवल से यहाँ पे सेलिंग प्रेशर देखने को मिला, एक रिजेक्शन देखने को मिला और आज इनसाइड बार बन गया। अब ये इनसाइड बार बन गया है, बिल्कुल डे लो के पास क्लोज हुआ है जो कल का यस्टरडे उसके आसपास, तो उसके थोड़ा सा बिलो नीचे। तो अब, अब इसको 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आप आते हो तब आपको थोड़ा क्लियर हो जाएगा कि ये देखिए, ये यहाँ पर यस्टरडे का जो मॉर्निंग का लो था, फिर उसने यहाँ पे सपोर्ट लिया था दोबारा फिर से, और अब जो ये लेवल है ये है 49,000 का राउंड फिगर में लेवल। तो अगर कल BANK NIFTY 49 के नीचे कंटिन्यू सस्टेन रहता है, इसके नीचे कंटिन्यू जाता है, तब आपको सेल ऑन राइज करके ही चलिए यहाँ पे स्मॉल साइज से लेकर, और टारगेट रहने चाहिए क्योंकि अभी साइड बार बन चुका है और ऊपर से रिजेक्शन है, तो ये प्राइस एक बार एटलीस्ट आप जा सकता है 48,600 और इसके नीचे भी, और धीरे धीरे आप इसको फिर ट्रेल कर सकते हो। और प्रॉफिट बुकिंग इसलिए आ सकती है, ये जस्ट एक करेक्शन या प्रॉफिट बुकिंग, क्योंकि ये BANK NIFTY यहाँ से देखिए 47,450 से यहाँ से कंटिन्यू ये चलना स्टार्ट हो गया था, और ये देखिए इसने हाई बनाया था 49,600, ऑलमोस्ट 2000 BANK NIFTY धीरे धीरे वन साइड चलता गया। तो अब प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, तो अलर्ट रहना। ट्रेंड तभी चेंज हो सकता है अगर या तो ये 49,700 के ऊपर सस्टेन हो जाए, या फिर एक हल्का सा यहाँ रिवर्सल देखने को मिल सकता है अगर ये 49,400 के ऊपर सस्टेन हो जाए। बट बेटर रहेगा कि जब तक ये लेवल क्रॉस नहीं होता ऊपर साइड में, तब तक आप इसको सेल और राइज करके चलिए, ज़्यादा बेटर रहेगा। तो इसी तरह से कल आप इसमें BANK NIFTY में ऑप्शन में ट्रेड अप्लाई कर सकते हो। और इन केस अगर मान लीजिए बड़ा गैप डाउन ओपन हो जाता है तब फिर आप इसको अवॉइड कर सकते हो, फिर थोड़ा वेट एंड वॉच करिए, प्राइस ऊपर आएगा तब फिर उसमें देखिए कि क्या सेटअप बनता है। और ऐसे ही बड़ा गैप ओपन हो जाए, मान लीजिए गैप ओपन होते ही यहाँ पर 49,700 के बाद जाता है, तो वहाँ पर आपको देखना है कि इसके ऊपर अगर नहीं सस्टेन होता तो सेल राइज यहाँ भी कर सकते हो, फिर ये और भी ज़्यादा बेटर लेवल रहेंगे सेल साइड के लिए। और अब बात कर लेते हैं NIFTY का।
तो NIFTY में भी सेम ऑलमोस्ट देखने को मिल रहा है, ये ट्वेंटी थ्री वन हंड्रेड के आसपास जो हाई बनाया था वहाँ से कंटिन्यू धीरे धीरे प्राइस नीचे जाता जा रहा है और अभी आ चुका है twenty two eight sixty five. तो यहाँ से अगर ये कल कंटिन्यू फ्लैट ओपन होता है और थोड़ा सा ऊपर बाउंस मिल जाता है अगर, तो क्योंकि इसका जो मेन रेजिस्टेंस रहेगा अभी ये जो देखिए लेवल है ट्वेंटी थ्री, तो ट्वेंटी थ्री के स्टॉप लॉस के साथ इसमें सेल राइज कर सकते हो। <clears throat> जब तक ट्वेंटी थ्री के ऊपर सस्टेन नहीं होता तब तक आप इसको सेल साइड देख सकते हो। इमीडिएटली टारगेट रहेगा कि ट्वेंटी टू एट हंड्रेड। ये एक सपोर्ट का काम कर सकता है, क्यों? क्योंकि ये हमने पहले भी डिस्कस किया था कि ये जो ब्रेकआउट आया था ये रीटेस्ट करने आ सकता है। तो ये एक ट्वेंटी टू एट हंड्रेड का लेवल रहेगा और उसके बाद फिर ट्वेंटी टू सिक्स हंड्रेड का। लेकिन अगर twenty two eight hundred break हो गया तो फिर देन ये आप इसमें ट्वेंटी टू सिक्स हंड्रेड तक भी जा सकते हैं। तो ये था NIFTY BANK NIFTY. एक देखिए और आप चार्ट पे नजर डालिए कि जिसको आपको नजर रखना है, एक इंडेक्स है, पहले वो बात कर लेते हैं फिर BREAKOUT STOCKS बाद में देखते हैं। ये है NIFTY स्मॉल कैप हंड्रेड। तो NIFTY स्मॉल कैप हंड्रेड का ये चार्ट है। यहाँ से ये देखिए काफी डेज हो गए यहाँ पे ये थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहा है, साइडवेज है। लेकिन अगर यहाँ से ये ब्रेकआउट देता है, लाइफ टाइम हाई क्रॉस करता है, तब इसमें काफी अच्छा स्मॉल कैप में मोमेंटम देखना पड़ेगा। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है तो ये नीचे करेक्शन भी दे सकता है। तो भी दोनों तरह से इसमें सेटअप के लिए ये तैयार हो रहा है। और ये इसमें यहाँ पर देखिए ये काफी डेज से ये लेवल ब्रेक नहीं हो रहे हैं, सिक्सटीन सेवन हंड्रेड। तो स्मॉल कैप पर भी आप ध्यान रखना, अभी इलेक्शन भी पास आने वाले हैं कि अगर ये लेवल कहीं करेक्शन देता है, नीचे जाता है तो आप प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। लेकिन अगर ब्रेकआउट आता है तो फिर और बड़ा जंप आ सकता है। तो रेडी रहना, स्मॉल कैप के इंडेक्स को वॉच करते रहना। तो ये था NIFTY BANK NIFTY और स्मॉल कैप इंडेक्स का चार्ट। अब बात कर लेते हैं BREAKOUT STOCKS. और ब्रेकआउट स्टॉक डिस्कस करने से पहले देखिए मैंने आज आपको मॉर्निंग में भी डाला था यहाँ पर कि टुडे NIFTY साइडवेज, बट कुछ स्टॉक्स है जो मोमेंटम होल्ड कर रहे हैं। तो जैसे H D F C life, Jubilant food, Exide industry. तो इसमें से मैं एक आपको स्टॉक बताता हूँ। स्टॉक का नाम है H D F C life. काफी लोगों को इसमें लगेगा कि ब्रेकआउट नहीं है। जैसे मैंने अभी संडे को chart of the week video डाला था लास्ट टाइम, इस संडे नहीं उससे Sunday, last to last Sunday. तो कुछ लोगों ने कहा कि कु-, कुछ कमेंट देखने को मिले कि सर, अ, इसमें तो कोई ब्रेकआउट ही नहीं है, ऐसे ही वीडियो बना दिया। कुछ लोगों को सिर्फ ब्रेकआउट सिर्फ यही दिखाई देता है कि जैसे मान लीजिए ये यहाँ से प्राइस चला हुआ है और ये ऊपर नीचे हो रहा है और ये एक फ्लैट सा इसको प्राइस ब्रेक कर रहा है, तो वही उनको ब्रेकआउट लगता है। ट्रेंड रिवर्सल काफी लोगों को समझ नहीं आता कि ट्रेंड रिवर्सल क्या ब्रेकआउट होता है।
कि प्राइस नीचे जा रहा है और नीचे से कैसे रिवर्सल दे रहा है, वो क्या ब्रेकआउट होता है, या ब्रेकआउट रीटेस्ट क्या लेवल होता है, वो काफ़ी लोगों को समझ नहीं होता है। तो अगर आप मेरे चैनल पे पुराने हो, बने रह रहे हो, तो आपको ये सब समझ आ जाएगा। सिर्फ ब्रेकआउट यही नहीं होता कि एक फ्लैट काफ़ी दिनों का ये रेजिस्टेंस फ्लैट सा हो रहा है ऊपर लाइफ टाइम हाई ब्रेक कर रहा है, वही ब्रेकआउट ही नहीं होता। बहुत से जो बिगनर होते हैं उनको सिर्फ यही ब्रेकआउट अच्छा लगता है। तो ऐसे ही देखिए अभी इसमें ये H D F C life का है चार्ट, इसमें देखिए प्राइस कंटिन्यू नीचे जाता जा रहा था, यहाँ ये काफी देर स्ट्रगल कर रहा, तो ये बिल्कुल एक इंट्राडे या शॉर्ट टर्म का ट्रेड रह सकता है। अगर ये 572 के आसपास मिल जाता है तो यहाँ भी बाय कर सकते हो फ्लैट भी, क्योंकि काफी दिन ये साइडवेज होने के बाद इसने ये जो रेजिस्टेंस था इसका 572 उसको ब्रेक किया और अभी 578 के पास क्लोज हुआ है। तो इसके ऊपर अगर ये 570 के ऊपर कंटिन्यू सस्टेन रहता है तब इसमें ये टारगेट आप जा सकते हो। इसमें नियरेस्ट टारगेट रहने चाहिए 589 और 605 के, तो ये आपके टारगेट रहने चाहिए। तो जब कई बार आप स्टॉक को कोई नीचे से रिवर्सल काज करते हो तो उसमें बड़ा मोमेंटम आता है। जैसे मैंने आपको देखिए एक और एग्जांपल बता देता हूँ, थोड़ा आपको और समझ आएगा। ये यूपीएल का चार्ट मैंने आपको सेंड किया था जिस दिन ये कैंडल बनी थी, जब ट्रेंड लाइन भी ब्रेक नहीं होता, तो मैंने कहा था नेक्स्ट डे इसमें मोमेंटम आ सकता है, लेकिन वहां पर भी जैसे एक कमेंट देखने को मिला था कि ये तो कोई खास ब्रेकआउट नहीं है, ये तो नीचे वाला स्टॉक है, फॉल वाला स्टॉक है, तो लेकिन उसके बाद देखिए अगले दिन कैसे इसमें मोमेंटम आ गया था। तो ट्रेंड रिवर्सल ब्रेकआउट पकड़ना स्टार्ट कीजिए, फिर आपकी और भी ट्रेडिंग काफी बेटर हो जाएगी। अब बात करते हैं second breakout stocks. Second breakout stocks आप सबका पसंद कि कैसे जो अगर आप लाइफ टाइम हाई ब्रेकआउट देख रहे हो तो वो वैसा वाला, तो ये देखिए आर ई सी लिमिटेड, इसमें देखिए ये रेजिस्टेंस था। ये स्टॉक मैंने वैसे पहले आपको यहाँ पर भी रिकमेंड किया था जब ये वीडियो बनाया था, इसमें 480 का कि ये 480 से ये चला भी गया था, उसके बाद 566 द्वारा ये रिटेस्ट आ गया था। तो मैंने आपको कहा था क्लियर ये रिटेस्ट आएगा तो वहां पे एंट्री करना। ये 483 से अब दोबारा फिर 580 पर पहुंच गया और आज की डेट में आप इसमें देखोगे तो इसमें इनसाइड बार भी बना है, देखो तो आज इसमें इनसाइड बार बना है। और अगर ये यस्टरडे का लो को होल्ड कर जाता है जो कि है 556, इसके स्टॉप लॉस के साथ 566 के स्टॉप लॉस के साथ आप इसमें डिप मिल जाता है थोड़ा बहुत, वहां भी एंट्री कर सकते हो करंट प्राइस पर भी। और इसमें risk reward one is to two रखकर आप इसमें ट्रेड प्लान कर सकते हो। लेकिन अगर आप बड़े स्विंग ट्रेडर हो या इन्वेस्टर हो तो इसमें आप बड़े टारगेट के लिए भी होल्ड कर सकते हो। काफ़ी अच्छा स्टॉक है, मोमेंटम में है। और ये जब तक ये देखिए डेली के चार्ट पर twenty, twenty one E M A के ऊपर सस्टेन कर रहा है तब तक आप इसमें बने रह सकते हो।
आज का जो लास्ट स्टॉक है, और ये देखिए जो हमारा टेलीग्राम चैनल है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, लिंक पर क्लिक करके आप ज्वाइन कीजिए। लास्ट स्टॉक में भी देखिए ये एक्साइड इंडस्ट्रीज, ये यहाँ पर एक मोमेंटम आया था, इसमें काफी दिन साइडवेज था, यहाँ पर थ्री, ये थ्री ट्वेंटी से इसमें मोमेंटम आ गया था फोर एट्टी वन काफी बड़ा। उसके बाद काफी दिन ये साइडवेज रहा और ये ट्वेंटी वन ई एम ए के पास ये थोड़ा टच किया और इसी को होल्ड करता जा रहा है और इसने ब्रेकआउट दे दिया था यस्टरडे फोर एट्टी फाइव पर। तो इसमें भी आप बाय ऑन डिप कर सकते हो जब तक कि ये लेवल है फोर सिक्सटी ब्रेक नहीं होता है, इस स्टॉप लॉस के साथ इसमें बने रह सकते हो। और इन केस मान लीजिए फोर एट्टी के आसपास मिल जाता है, वो भी अच्छे लेवल है। करंट प्राइस करते हो तो स्मॉल स्टॉप लॉस रहना चाहिए। आज भी इसमें काफ़ी अच्छा वॉल्यूम फिर से देखने को मिला है। तो ये स्टॉक, तीनों जो स्टॉक्स है आपके साथ Exide, R E C limited, H D F C life, ये तीनों स्टॉक्स मोमेंटम में दिखाई दे रहे हैं। तो स्टॉप लॉस के साथ बाय ऑन डिप भी आप कर सकते हो। तो आई होप वीडियो आपको अच्छा लगे हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।